दोस्तों, हम सभी खुश रहना चाहते हैं। खुश रहने के लिए हम क्या करें? कहा जाता है खुशी जैसी खुराक नहीं। तो खुशी हमको स्वस्थ भी बना देती है और सारा काम कार्य करने के लिए एनर्जी भी देती है। एक खुशी की जो हैप्पीनेस की परिभाषा क्या है? सबसे जो बड़ी बात है खुशी के लिए वो है हमारी अंदर में अगर ट्रुथफुलनेस है, सत्यता है, तो हम खुश रह सकते हैं। अगर हमारे अंदर निर्भयता है तो हम खुश रह सकते हैं। अगर अगर हमारा मन और बुद्धि पवित्र है, शुद्ध है, तो हम खुश रह सकते हैं। अगर हमारे अंदर सहन शक्ति है तो हम खुश रह सकते हैं। अगर हम शांत रहते हैं तो हम खुश रह सकते हैं। अगर हम सरल है, हमारा सब इजी नेचर है, तो हम खुश रह सकते हैं। तो ये वैल्यूज़ कहाँ से आए? ये हमारे अंदर ये जो क्वालिटीज़ हैं खुश रहने की अंदर जो एनर्जी है वो कहाँ से पैदा हो? क्या खाने में खुशी होती है? ये आप अपने आप से पूछें। कुछ कुछ रिसर्च में पाया गया है कि अगर आप खुश रहते हैं तो आपके अंदर एंडोर्फिन नाम के केमिकल बनते रहते हैं ब्रेन की सेल्स में और बॉडी की सेल्स में। और ये एंडोर्फिन्स क्या करते हैं? ये नेचुरल मॉर्फिन है। जैसे मॉर्फिन लेते हैं ना, मॉर्फिन जो एडिक्ट होते हैं वो सदा ही बहुत खुश रहते हैं और अंदर बहुत शक्ति महसूस करते हैं। हालांकि वो तो एक गलत आदत है जिससे बीमारियां पैदा होती हैं, हार्ट के पेशेंट बन जाते हैं और बहुत सारे व्यसन ऐसे उसके गुलाम हो जाते हैं। क्योंकि तो अंदर की खुशी जो है वो आपके अंदर ये एंडोर्फिन पैदा करेगी और आपके शरीर के सारे रोगों को ख़त्म कर देंगी, आपके सारे दर्दों को ख़त्म कर देगी। तो ये जो है आप एंडोर्फिन्स अपने पैदा करने के लिए आप अंदर पॉजिटिव विचार लाइए। अब हम खाने के बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं, भोजन के बारे में, क्योंकि हम खुशी कहा जाता है खुशी जैसी खुराक नहीं। क्या खाली खुशी से हमारा काम चल जाता है? नहीं, हमें भोजन भी चाहिए। कुछ भोजन का भी कनेक्शन पाया गया कि mood decides our food. Mood हमारा जो फूड है, जो अन्न हम खाते हैं, जैसा अन्न वैसा मन। अगर हमारा सात्विक भोजन है तो सात्विक भोजन हमारे अंदर खुशी पैदा करेगा, शांति पैदा करेगा, प्रेम पैदा करेगा। अगर हमारा भोजन राजसिक है तो आलस पैदा करेगा, अलबेलापन पैदा करेगा। और तामसिक भोजन अगर हम खाते हैं तो हमारे अंदर चिंता पैदा होगी, जल्दीबाजी पैदा होगी, गुस्सा पैदा होगा, उदासी पैदा होगी। तो ये जो फूड है हमारा, जो सात्विक फूड क्या चीज़ है? सात्विक फूड शब्द कहाँ से आया? सात्विक फूड जो है, सात्विक वर्ड सात से आया है, अर्थात वो भोजन, वो अन्न जो हमारे अंदर सात गुणों को उत्पन्न करे या उत्पन्न करने में मदद करे। वो सात गुण कौन से हैं? वो आत्मा के सात गुण हैं।
पहला गुण जैसे कहते हैं ज्ञान, सत्य की समझ, कि हमें सत्य की समझ आए कि मैं कौन हूँ, मेरा कौन है, मेरा उससे क्या संबंध है, और संसार रूपी नाटक जिसमें हम सब पार्टधारी हैं, एक्टर्स हैं, उसमें मेरा क्या पार्ट है और कैसे ड्रामा के अंदर सब कुछ एक्यूरेट चल रहा है, जो हुआ अच्छा हुआ, जो हो रहा है बहुत अच्छा हुआ हो रहा है, और जो होने वाला सबसे अच्छा हो रहा है। ऐसा भोजन अगर हम खाते हैं, सात्विक भोजन, तो ऐसे जो ज्ञान, सत्य की समझ हमारे अंदर ज़्यादा क्रिएट होती है, हम समझदार बनते जाते हैं, हमारी मन और बुद्धि पवित्र बनती जाती है, हमारे अंदर शांति पैदा होती है, हमारा जो सिंपैथेटिक सिस्टम है और पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम, एक लाल तार एक हरी तार, एक अलार्म सिस्टम और एक रिलैक्सेशन सिस्टम, दोनों के बीच में सामंजस्य स्थापन हो जाता है और हम शांत महसूस करते हैं। पास्ट के विचार आने बंद हो जाते हैं, भविष्य की चिंताएं खत्म हो जाती हैं, वर्तमान में टिकने लगते हैं और एक्यूरेट हमारा, और उससे हमारे अंदर सबके प्रति प्यार, सबके प्रति एक्सेप्टेंस की फीलिंग आती है और हम खुश रहने लगते हैं। खुश का मतलब क्या है? हम संतुष्ट रहने लगते हैं, हम जो भी हमें मिला उसमें हम खुश रहने लगते हैं, हमें हमारे अंदर इच्छाएं कम हो जाती हैं, हम डिज़ायर्स कम हो जाती हैं और उससे हम आनंद की स्थिति हमें प्राप्त होती है।